हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए एक और न्यू रेसिपी लेकर आ चुके हैं जो कि है Instant Jalebi. ये देखिए हमारी Jalebi कितनी बढ़िया बनी है और कितनी टेस्टी लग रही है, और इसको मैंने Only 10 minutes में बनाया है। तो चलिए देखते हैं कि हमारी जलेबियों को कैसे बनाना है। हम पहले अपनी चाशनी बना लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक पैन में दो कटोरी शुगर डाल दी है, यानी कि दो कटोरी मैंने यहाँ पर चीनी ली है, और इसी कटोरी से मैं पानी डाल दे रहा हूँ एक कटोरी। और मैं इसी के साथ साथ एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाल रहा हूँ। इससे हमारी चाशनी में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और हमें इसको अच्छे से चलाना है जब तक हमारी चीनी अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाती है। ये देखिए हमारी चाशनी में बॉयल आने लगा है। हमें इसको और पकाना है। हमें इसको जब तक पकाना है जब तक हमारी चाशनी एक तार की, एक तार की नहीं हो जाती है। ये देखिए मैं आपको चेक करके बताता हूँ। ये देखिए हमारी चाशनी एक तार की हो चुकी है। ये देखिए हम अपनी Jalebi का बैटर बना लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक कटोरी मैदा लिया है और एक चम्मच मैंने इसमें घी लिया है। अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे चम्मच से। अब मैंने इसको अच्छे से मिला लिया। अब मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के अच्छे से मिला लूँगा। अब इसको चम्मच की मदद से भी इसको मिला सकते हैं। हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको मिक्स करते जाना है। देखिए हमारे बैटर में बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। हमें अच्छे से इसको मिक्स करना है। मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी और डाल देता हूँ। अब मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेता हूँ। हमारा बैटर अच्छे से मिक्स हो गया, इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। अब मैं इसमें एक पैकेट इनो डाल देता हूँ। इसको एक्टिवेट करने के लिए मैं थोड़ा सा पानी डाल देता हूँ। हमारा इनो एक्टिवेट हो गया। मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेता हूँ। इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है। बैटर अब रेडी हो चुका है, इसमें कोई लम्स नहीं रहने चाहिए। तो चलिए हम आ-, आगे की प्रिपरेशन कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक बॉटल का यूज़ किया, आप चाहे तो पॉलीथीन का भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इससे बॉटल से बहुत अच्छी हमारी Jalebi बनती हैं। तो मैंने इसके ढक्कन पे एक छेद कर लिया था। अब मैं इसमें हमारा जो बैटर है उसको स्पून की मदद से मैं अच्छे से फिल कर देता हूँ।
ये देखिए, मैंने यहाँ पर पूरा बैटर जो हमारा था मैंने बॉटल में फिल कर लिया है और अब हमारा तेल हम गरम कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर प्लेन वाली कढ़ाई का यूज़ किया है, इसी में हमारी जलेबियाँ अच्छे से बनती हैं और मैंने तेल भी यहाँ ज़्यादा यूज़ नहीं किया है, जितने हमारी Jalebi तल जाए उतने ही तेल लेंगे। अब मैं यहाँ पर अच्छे से अपनी जलेबियाँ डाल देता हूँ। ये देखिए हमारी जलेबियाँ कितने अच्छे से बन रही हैं। मैं यहाँ पर दो डिज़ाइन की जलेबियाँ बनाऊँगा। अभी मैं ये गोल वाली जलेबियाँ बना रहा हूँ। मैंने यहाँ पर कलर का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। मैंने यहाँ पर food colour बिल्कुल नहीं डाला है क्योंकि हमारी जलेबियाँ खुद अच्छे, इतने अच्छे से तल के अच्छी गोल्डन हो जाएंगी, तो हमें कलर का मैंने यूज़ नहीं करा। ये देखिए हमारी जलेबियाँ गोल्डन होने लगी हैं। अब हम इसको और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए हमारी जलेबियाँ अच्छे से गोल्डन हो चुकी हैं। हमने यहाँ पर कोई कलर का यूज़ नहीं किया है। ये देखिए हमारी Jalebi मैंने अब धीरे धीरे करके मैं इसमें चाशनी में अपनी जलेबियाँ डालते जाऊँगा और बस हमें एक मिनट के लिए बस इसमें चाशनी में रखना है और हमें निकाल लेना है हमारी जलेबियाँ। ये देखिए कितना अच्छा कलर भी आया हमारी जलेबियों में। चलिए तो और जलेबियाँ और बना लेते हैं हम। क्या मैं यहाँ पर दूसरे डिज़ाइन में जलेबियाँ बना रहा हूँ, ये लंबे वाले डिज़ाइन में। आप चाहें तो आप जैसे डिज़ाइन में आप पसंद करते हैं आप वैसे बना सकते हैं। और आपको आज की हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना नहीं भूलिएगा हमारी लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। ये देखिए हमारी जलेबियाँ बिल्कुल बन के तैयार हो चुकी हैं और ये देखिए कितनी टेस्टी लग रही हैं हमारी जलेबियाँ। और मैंने इसे बिना food colour के बनाया है। ये देखिए हमारा कितना अच्छा जलेबियों में कलर आया और हमारी जलेबियाँ सिर्फ टेन मिनट्स में बनी है। आप भी घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। अब आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।